हलो दोस्तों मैतली के लिए बहुत बड़ा बीग अपडेट लेकर क्या हूं मैतली के लिए एक बहुत ही ट्रिक जादो ही ट्रिक लेकर क्या हूं है वो कौन जात वीडियों पूरा बाने रहेंगे चैनल परने देशनल को सब्सकाइब जरू कर लेंगे दोहर चोविस में जितने भी एस्ट्रुएंट है बोड परिक्षा देने वाले हैं बस ये वीडियो उन्ही के लिए है मैत्रिक में जो मैतली के भी द्यारती है और मैतली में परशन नहीं आता है तो क्या करेंगे कैसे लिखेंगे जी हां दोस्तों सोचो मैतली में परिक्षा हाँ में आप बैठे हैं और आपको कोई परशन ना आ रहा हो तो आप उसका उत्तर कैसे लिखोगे मैं बताऊंगा आपको बस वीडियो को इंड तक जरूर देख लेना बहुत सारे बच्चे वीडियो को सीप करते देखते हैं एक बी चीज़ छूड जाता है तो बच्चे पिर मिस कर जाते हैं और पिर कहते हैं कि सर आपने यह नहीं बताओं बैस सारी चीज़ बता रहा हूं बिल्कुल पस इंड़ तक बने रहेंगे बहुत इंपोर्टरियो बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर मेतली में ड़र लगता है कोई डरने की ज़ूरत नहीं है और पूरा नमबर मिलेगा बस ये काम कर लो बिल्कुल भी दैरती अगर ये काम कर लेते हो तो आपको पूरा नमबर मिलेगा काम क्या है बस देख लो सबसे पहले चीज क्या होता है माल लेते हैं कि मैथली का कोई परस्न उठा लेते हैं ठीक है जैसे मैथली का लगबग लगबग परसन आपको आ रहा था, आपको परसन नहीं आ रहा है, अब क्या किये? बश्त नहीं आता है, वहीं से आपका mood खड़ाब होना शुरू हो जाता है, और इसका impact दूखरी परसन पर जाता है, कि जो आता रहता है उसको भी हम भूल जाते हैं तो सबसे पहले काम क्या करना है कि जो परफण आपको आता है उस परफण को बनाना शुरू कर देना है अब जो परफण नहीं आता है उसको कैसे सुल्व करेंगे सर ये तो बड़ी दुविधा वाली बात है तो कोई दुविधा वाली बात नहीं है बस आपको अपना थोरा सा माइंड यूज़ करना और कैसा माइंड देशज देशी लुंडा वाला माइंड यूज़ करना है कि मैतली है ये मितलांचल की शान है और मितलांचल में रहने वाले व्यक्ति को मखाना और मचली का स्वाद पता है तो मचली और मखाना खाने वाले के पास बुद्धी बहुत होती है बस मचली और मखाना का उपयोग करना है वहाँ पर क्या करना है? माल लेते हैं कि हम उस परस्ण का उत्तर हमको नहीं आता है तो कैसे लिखेंगे तो सबसे पहला है कि आपका परस्ण पूछ दिया मान लेजिए बच्चा आपको मान लेजिए एक परस्ण देता है आपको कि बच्चा शिर्शक का भाव अर्थ लिखे आपको परसन पूछ दिया कि बच्चा शिर्शक का भावारत लिखो तो आप परसन को पूछो परसन क्या चाहता है परसन से आप पूछो परसन क्या चाहता है परसन जो चाहता है वही आपको देना है बाकि एक्स्टा कुछ भी नहीं करना है परशन आपको कहता है कि मुझे यह चाहिए देखो कैसे ध्यान से सुनना कोई भी परशन कोई भी अब परशन को easily परना बच्चा पता है आपको बच्चा किसको कहते है है ना बच्चा विशेस यानि विशेस्ता खासियत ठीक है का भाव भाव का मतलब क्या होता है उस विशे में उस शेप्टर में जो बताए गया विसेह का अर्थ यानि मतलब अब देखो तो घुमा फिर आजे बाद कहां पर है कि बच्चा का मतलब लिखना है तो आपको उस प्रश्ण में एक भी शब्द का अर्थ पता हो तो आप क्या करोगे उस शब्द के अधार पर मैतली में आठ लाइन में लिख देना है बावा कितना लाइन में आठ लाइन में लिख देना है अब लिखना कैसे है जैसे आपका सिर्षक होगी या बच्चा सिर्षक का भाव औरत लिखा है ना बच्चा के तो भाईया बच्चा सिर्षक जो है बच्चा सिर्षक है या ठीक है बच् चैप्टर में यानि आई चैप्टर में विद्ध्यारती बच्चा के ज्ये संदर्ता के बच्चा के महत्वता के अस्पस्त्रता के räल के लिया अकि कई मात्या बच्चा पिता के संमान हो aparece मां husband बच्चा भग्मान के रूप हो छे घह घ़ूर के महत्ति लेल भविस्थ भारत और सौंसे राश्ट के सम्मान हो बच्चा के बेर्थ कोहिया से बकलोल हो इसे कंगाल हो इसे तो आप देखो आके बच्चा के रिलेटेड पूरे परस्न में से एक शब्द का अर्थ आपको पता चल जाए एक ने एक शब्द का अर्थ होगा क्योंकि आप 365 दिन में गहास नहीं चीले हो आपने बढ़ा है तो एक शब्द का अर्थ आपको पता चल जाए और उस एक शब्द के अधार पर आपको दो नमबर का परस्न आठ लाइन में और पांच नमबर का परस्न होगा तो बाड़ा लाइन में लिख के निकल जाना है और फिर प्रिच्छा भवन से हसते हुए निकलना है क्यों क्योंकि examiner को thesis चाहिए copy भड़ा होना चाहिए नहीं आ रहा था आपको छोड़ देते उससे तो बहतर हुआ कि आपने ये कर दिया समझ मैं आगया catrick है तो एक भी question को नहीं चुनना है मैथली में एक भी question ना आए मैंने पढ़ा दिया आपने अगर नहीं देखा है तो आप जहां आप जाके revision कर लो देख लो कि मैं गरंटी देता हूँ मैं कि हर परतेक सवाल दो नमबर का पांच नमबर का objective संशेपन उसके बाद मैंने निबंध completely चीज़ों को बता दिया है तो वीडियो अच्छा लाग होगा तो दोस्तों को शेयर जरूर कर लेंगे comment में बता देंगे thank you सर बताने के लिए और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे बैल आगा अच्छा कर लेंगे ताले कि आने वाले वीडियो को अच्छा पर मिलता रहागा तो चलिए मिलता अगले वीडियों मिलता के लिए चैनल वन्दे मातरा